एक लड़की की नई नई शादी हो गई और वह अपने नए परिवार के साथ रहने चली गई, जिसमें उसके पति के माता पिता भी शामिल थे। लेकिन जैसे ही वह अपने नए घर पहुँची तो उसे कुछ अच्छा महसूस नहीं हुआ। कारण उसकी सास हमेशा उसे टोकती थी और उसके बारे में घटिया बातें कहती थीं, इसीलिए वह अपने मायके के बारे में सोचने लगी। हर पिता की तरह उसके पिता भी उससे बहुत प्यार करते थे। जब वह छोटी थी तब से लेकर उसके थोड़ा बड़ा होने तक पिता ने यह सुनिश्चित किया कि उनकी बेटी के पास वह सब कुछ हो जिसकी उसे ज़रूरत थी और बहुत प्यार से उसकी देखभाल की। नई दुल्हन अपने पति की माँ से नाराज़ थी क्योंकि वह दुष्ट थी, इसलिए वह उस पर बहुत चिल्लाती थी। कभी कभी वो भी अपनी सास को पलटकर खरी खोटी सुना देती। इन वजहों से घर में इतना हंगामा मच गया कि लड़की अपने पिता के घर वापस चली गई और उनसे रोते हुए बोली, पिताजी, मैं अभी उस घर में जाना ही नहीं चाहती। मैं यहीं आपके साथ रहूँगी। यदि आप मुझे अनुमति नहीं देंगे तो मैं खुद को चोट पहुँचा लूँगी। पिताजी ने एक समझदारी भरा निर्णय लिया। कुछ दिनों बाद पिता ने अपनी बेटी से कहा कि अगर वह उससे कुछ करने के लिए कहता है तो क्या वो करेगी? बेटी ने अपने पिता से कहा, बोलें, लेकिन याद रखें, ये आखिरी बार होगा जब मैं उस घर में जाऊँगी। पिताजी ने कहा था कि जब तुम सास से मिलने जाओ, अगर वह तुम्हें गंदी बातें कहने लगे तो बस एक घूंट पानी पी लो और वापस कुछ मत कहो और तब तक पानी को मुँह में रखो जब तक वो बोलना न बंद कर दे। फिर वह उस पानी को सिंक में फेंक दे। बेटी को कुछ भी समझ में नहीं आया, फिर भी बिना कुछ कहे बेटी तैयार हो गई। उसने ससुराल जाकर वैसा ही किया। जब भी सास बात करना शुरू करती, बहू झट से मुँह में पानी भर देती और थोड़ी देर के लिए वहीं रख देती। जैसे जैसे समय बीतता गया, कुछ ही दिनों में सासू माँ की बहू के साथ अच्छा व्यवहार करने लगी। वह सोचने लगी कि बहू उसके कितना अच्छी व्यवहार करती है। वह बहस नहीं करती या क्रोधित नहीं होती। अब वह अपनी बेटी को फोन करती है और उसके बारे में अच्छी बातें कहती। सास अब बहू को भी बेटी मानने लगी। कुछ दिनों के बाद बहू भी अपनी सास से माँ की तरह प्यार करने लगी, क्योंकि उसने देखा कि वह कितनी दयालु और प्यार करने वाली है। वे एक साथ समय बिताने लगे, खूब बातें करने लगे, साथ साथ घूमने, बाजार और खरीदारी करने जाते। कुछ दिनों बाद लड़की के पिता उससे मिलने आए। घर में सभी लोग बहुत खुश हुए और उसके आगमन का जश्न मनाया। पिता ने अपनी बेटी से कहा कि अगर वह उसके साथ जाना चाहती है तो उसे अपना सामान तैयार करे। हम वहीं वापस जाएँगे जहाँ हम रहते थे। लेकिन फिर बेटी ने कहा, नहीं, अब यही मेरा घर है। मैं अपनी सास से बहुत प्यार करती हूँ और मैं उन्हें किसी भी हालत में अकेला नहीं छोड़ सकती। ये मेरी माँ है। जब पिताजी ने बेटी को ये शब्द कहते हुए सुना तो वे वास्तव में खुश हुए और देखा कि सास और बहू एक दूसरे से कितना प्यार करते हैं।
पिताजी ने उन्हें ढेर सारी शुभकामनाएं दी और खुश होकर घर चले गए। ये कहानी हमें सिखाती है कि रिश्तों में प्यार बहुत ज़रूरी है। किसी रिश्ते को शुरू करना आसान है, लेकिन उसे जारी रखना कठिन हो सकता है। केवल वही लोग एक दूसरे से सच्चा प्यार करते हैं जो रिश्ते को मजबूत बनाए रखना जानते हैं। इस कहानी से आपने क्या सीखा? दोस्तों, अगर आपको यह स्टोरी थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। स्टोरी सुनने के लिए आपका दिल से शुक्रिया।